नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम 6 February से लेकर 11 February तक के जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं उनको रिवाइज़ करने जा रहे हैं। सबसे पहले देखिए 6 February के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को हम रिवाइज़ करते हैं और बजट से रिलेटेड ये आर्टिकल था। बजट में हमने प्रावधान रखा कि पाँच ऐसी बीमारियाँ हैं जिनको डेडलाइन समेत उनको जड़ से उखाड़ फेंकेंगे हम, उनको उनके एलिमिनेशंस का हमने संकल्प लिया बजट के अंदर में। काफ़ी बर्डन इन बीमारियों से होता है, हमारे जीडीपी पे असर पड़ता है और लेकिन जो हेल्थ एक्सपर्ट्स हैं वो कह रहे हैं कि ये डेडलाइन से काफ़ी एम्बिशियस है। अगर हम टीबी की बात करें तो टीबी की देखिए संख्या वैसे तो कम होनी चाहिए, लेकिन ये बढ़ गई है। 2014 में ये 2.2 मिलियन थी और 2015 में बढ़ के 2.8 मिलियन हो गई। तो देखिए टीबी से ग्रस्त लोगों की संख्या बढ़ गई और इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट को अब कुछ सीरियसनेस दिखानी चाहिए और जिन पॉलिसीज़ में पहले कुछ कमियां थी उन कमियों को दूर करके रेक्टिफाई करके अब इस तरफ में इस इस चीज़ को सीरियस लेना चाहिए और इस डेडलाइंस जो अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने दी है उसको पूरा करना चाहिए सीरियसनेस के साथ में। पाँच पाँच ईयर का सरकार ने एक डेडलाइन बनाई है कि पाँच साल के अंदर में हम इसे ख़त्म कर लेंगे। अगर इस प्रोमिशन प्रोमिस को पूरा करना है यानी 2025 तक इसे जड़ से उखाड़ फेंकना है तो तो कैपेबिलिटीज़ की तरफ ध्यान देना पड़ेगा और जो डेली ड्रग की रिक्वायरमेंट है इस पर ध्यान देना पड़ेगा और स्टेट लेवल को भी इसमें कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा इस लक्ष्य को पूरा करने में। और इसके लक्ष्य को पूरा करने में देखिए प्राइवेट सेक्टर को भी आगे आना पड़ेगा, क्योंकि कई बार ऐसी दिक्कतें आती हैं कि प्राइवेट सेक्टर और सरकार में कोऑर्डिनेशन नहीं होता, इस वजह से भी ये टीबी जैसी जो बीमारियां हैं वो एकदम से इनको ख़त्म करने का लक्ष्य पूरा नहीं हो पाता। अब बात करते हैं लिप्रोसी की। ये तो देखिए पोस्ट एलिमिनेशन स्ट्रगल है। क्यों? क्योंकि देखिए इसे तो सरकार ने ख़त्म ही मान लिया था और तब 2005 की ये बात है और सरकार ने 2005 के अंत में कहा कि हमने इसे ख़त्म कर दिया है और अब सिर्फ दस हज़ार में से एक केस सामने आता है लिप्रोसी का। और देखिए लेकिन इस तरह से जो सेल्फ कॉन्ग्रेचुलेटरी मैसेज होते हैं वो एक तरह से हमारी पूरे ऑपरेशन को इस लिप्रोसी के खिलाफ में ढीला कर दिया। जैसे अब सरकार नरम पड़ गई, उसके बाद में पॉलिसी फोकस था वो डाइवर्ट हो गया, फंडिंग भी कम हो गई, लेकिन आज भी ईस्टर्न इंडिया में काफ़ी केसेस सामने आते हैं इसके। और जेपी नड्डा साहब हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर हैं, इन्होंने अपनी जवाब में कहा राज्यसभा में कि एक लाख दो हज़ार एक सौ अठहत्तर केसेज आए लिप्रोसी के और अभी ज़रूरत ये है कि इन केसेस को जल्दी से जल्दी डिटेक्ट करें और प्रिवेंट करें कि ये सेकंड यानी जो और ज़्यादा सीरियस ना हो जाएं, डिसेबल ना हो जाएं, उससे पहले से ही इनको रेक्टिफाई कर दें, यानी जो भी लोग इससे ग्रस्त हैं उनका इलाज किया जाए। और रिहेबिलिटेशन भी एक बड़ा इशू है, ख़त्म तो कर लेते हैं लेकिन जो लोग इससे सफ़र कर चुके हैं उनकी रिहेबिलिटेशन भी होनी चाहिए और इस तरफ भी सरकार को आवश्यक कदम उठाने चाहिए। अब बात करते हैं कालाजार की। कालाजार भी देखिए मेनली तो ये बिहार और झारखंड जैसे इलाकों में ज़्यादा पाया जाता है और, और वहाँ पे अंडर रिपोर्टेड है, मतलब जिन लोगों को ये कालाजार होता है वो भी केस रजिस्टर नहीं हो पाते। तो ये भी एक तरह से एक महत्वपूर्ण रोग है जिसे जल्द से जल्द ख़त्म किया जाना चाहिए। और अगला जो डिश है वो सैंड फ्लाई से रिलेटेड है। ये पैरासाइट यानी मच्छर वगैरह से ये होता है। और अगर इसे अगला है जो फिलेरिसिस, अगर अच्छा मेडिकल प्रोटोकॉल फॉलो किया जाए तो इसे भी हम ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन इन सब को अगर ख़त्म करना है तो रिहेबिलिटेशन की तरफ भी हमें ध्यान देना होगा। ये एक महत्वपूर्ण जो है चीज़, उस पर सरकार इग्नोर नहीं कर सकती उसको।
चलिए अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। जलीकट्टू से रिलेटेड ये आर्टिकल था, लेकिन जो मुख्य बिंदु इसमें डिस्कस किए गए थे वो सिक्योरिटी से रिलेटेड डिस्कस किए गए थे। एम के नारायणन साहब का ये आर्टिकल था और उन्होंने कहा कि देखिए जलीकट्टू के खिलाफ में एक भारी मूवमेंट हो गई तमिलनाडु के अंदर में, और जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, ना सिर्फ रूलिंग पार्टी बल्कि अपोजिशन पार्टीज़ भी इस मूवमेंट को समझ नहीं पाए कि कैसे एक जो रूरल स्पोर्ट्स के कारण, रूरल स्पोर्ट का जो गेम है अर्बन में कैसे इसने इतना बड़ा प्रोटेस्ट का रूप धारण कर लिया। और एक तरह से इंटेलेक्चुअल वैक्यूम की ये बात करते हैं कि पॉलिटिकल पार्टी सिर्फ रूलिंग पार्टी पर आरोप लगा के खुश हो जा रही है और कई, कई, कभी पुलिस पर आरोप लगा के खुश हो जाती है, संतोष महसूस करती है, लेकिन असल में ऐसा है नहीं। असल में काफ़ी एक तरह से आप कह सकते हो कि काफ़ी मुख्य और काफ़ी गंभीर कारण है इस पूरी मूवमेंट के पीछे में। एक तो सबसे पहले तो वो कहते हैं कि तमिल शोविनिज्म यानी तमिल उग्र राष्ट्रवाद जो कि अपने पैर दोबारा से पसारने लगा है, और पहले ये मूवमेंट आज़ादी के बाद आई थी, लेकिन फिर इसने आपको याद होगा कि ठंडी पड़ गई थी, द्रविडियन की जो मूवमेंट चली थी उसके बाद में देखिए अब दोबारा से ये इसने रंग दिखाया और इस मूवमेंट में एंटी नेशनल एलिमेंट्स जैसे कि लिट्टे या फिर जो तमिल के लिए अलग से देश की मांग करते थे वैसे एलिमेंट्स भी देखने को मिले, एंटी दिल्ली रेटरिक देखने को मिला। और ये अंडर क्लास की मूवमेंट को भी जोड़ रहे हैं कि किस प्रकार से जो ये मूवमेंट है अंडर क्लास की मूवमेंट, जैसे पूरे वर्ल्ड में मूवमेंट्स होती हैं कि एक तरह से जो लोग मार्जिनलाइज्ड हैं वो एकदम से इकट्ठे हो जाते हैं इस्टाब्लिश्ड सेक्शंस के खिलाफ में, सरकार के खिलाफ में, और अपना विरोध प्रदर्शन करते हैं। इनइक्वलिटीज़ भी इसके लिए एक, एक मुख्य जिम्मेदार जो कारण है। और इंटरनेट के माध्यम से वो इकट्ठा हो जाते हैं। यहाँ पे देखिए डिजिटल हाईवे, तो ये कीवर्ड इस्तेमाल कीजिएगा आप अपने आंसर में, डिजिटल हाईवे। तो डिजिटल हाईवेज जो ये, जो इंटरनेट है वो एकदम से जो अनसिंक्रोनाइज्ड क्राउड होता है उनको एक धागे में पिरो के सिंक्रोनाइज कर देता है और उनको मकसद मिल जाता है। अगर देखिए जो प्रशासन ने इस तरफ ध्यान नहीं दिया तो आने वाले दिनों में जो इसके कंसिक्वेंसेज हो सकते हैं, परिणाम, गंभीर परिणाम भुगतने पड़ेंगे हमें। और, और इसके लिए देखिए पॉलिटिक्स ऑफ आइडेंटिटी भी जिम्मेदार थी इस मूवमेंट के लिए। तमिल प्राइड आपको पता है कहीं ना कहीं तमिलनाडु के जो लोग हैं अपने आप को एक तरह से भेदभाव हुआ महसूस करते हैं। काफ़ी सारे ऐसे मुद्दे हैं, कावेरी डिस्प्यूट मान लीजिए, कावेरी डिस्प्यूट में जिस प्रकार से कर्नाटका ने, कर्नाटका ने सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद बावजूद पानी देने से मना कर दिया था तमिलनाडु को, इसलिए उन्होंने महसूस किया कि देखिए हमारे साथ में भेदभाव होता है, तो इसीलिए कुछ और अन्य कारणों के कारण में ये मूवमेंट एक एकदम से एंटी दिल्ली रेटरिक ले गई। और इसमें क्या है, ये वही बात कि डेंजर कंसिक्वेंसेज होंगे, ध्यान नहीं होगा तो। और ये प्रोटेस्ट होते हैं ना स्पॉन्टेनियस नेचर के होते हैं, ऐसे नहीं सिंक्रोनाइज्ड वे में। एक बार तो ये शुरू में स्पॉन्टेनियस होते हैं, लेकिन बाद में इस प्रोटेस्ट को, इस तरह के प्रोटेस्ट को हाईजैक कर लिया जाता है कुछ एंटी नेशनल एलिमेंट्स को, जो बाद में सरकार को फोर्स करने की कोशिश करती है अपने निजी स्वार्थ के कारण में।
और ये न्यू वेव के जो प्रोटेस्ट हैं आज काफ़ी ज़्यादा होने लगे हैं और क्राउड को ज़्यादा से ज़्यादा मोबिलाइज करने लगे हैं। ये देखिए, और जैसा कि दिल्ली में भी हुआ निर्भया केस में, निर्भया केस में भी लोग एक एकदम से सामने आए इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ में और वुमेन के खिलाफ हो रहे क्राइम के खिलाफ में एक, एक पुरजोर मांग पकड़ी और बाद में जो एक अमेंडमेंट भी हुआ एक बिल का, वुमेन के प्रति जो क्राइम थे उसको सरकार ने गंभीर मानते हुए कानून बनाया, अमेंडमेंट लाई। और उसके बाद में देखिए <clears throat> पब्लिक ओपिनियन है उसको आसानी से गैल्वनाइज किया जाता है क्योंकि आजकल इंटरनेट के माध्यम से हाइपर कनेक्टेड हैं, तो ये कीवर्ड अच्छा है। वैसे कनेक्टेड होते हैं लेकिन हाइपर कनेक्टेड कि आजकल कितनी ज़्यादा सोशल मीडिया है और किस हिसाब से लोग एक काज के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। और अंडरलाइंग मैसेज यही है कि अथॉरिटीज़ को जाग जाना चाहिए और असली प्रॉब्लम को पहचानते हुए उस पर एक्ट करना चाहिए, नहीं तो बहुत देर हो जाएगी, इस तरह की ये बात कहते हैं। और अगला जो आर्टिकल है वो बैंक से रिलेटेड है। आपको पता है कि जो बैंक्स हैं वो एनपीए से ग्रस्त हैं और दस हज़ार करोड़ देने का प्रावधान रखा सरकार ने इस बजट के अंदर में, जो कि काफ़ी कम है। पिछले साल सरकार ने पच्चीस करोड़, पच्चीस हज़ार करोड़ देने का प्रावधान किया था। तो इसका मतलब तो यही है, या तो सरकार कुछ अलग से एक्शन लेने की सोच रही है बजट के एक्स्ट्रा, या फिर सरकार ने ऐसा मान लिया है कि ये प्रॉब्लम है अपने आप ठीक हो जाएगी जब ग्रोथ रेट आएगी, और या फिर सरकार कुछ और करने वाली है। लेकिन देखिए, अगर सरकार सिर्फ ये सोचती है कि ग्रोथ रेट के आने के बाद में अपने आप जो बैंक्स की समस्या है वो ठीक हो जाएगी, तो कहीं ना कहीं सरकार भ्रम में है। और इस तरफ में देखिए, अब आप ध्यान देंगे तो आपको ये महसूस होगा कि जो एक बारह यानी एक दर्जन जो सरकारी बैंक्स हैं वो चालीस परसेंट लोन देते हैं और उन्हीं में जो है बीस परसेंट जो है एन पी एस है, उनका जो एसेट है। तो आप सोच लीजिए कि अगर उनमें एसेट है तो वो कितना लोन दे पाएंगे और कैसे हमारी ग्रोथ रेट को फ़र्क पड़ेगा, कैसे इन्वेस्टमेंट को फ़र्क पड़ेगा। और उसके बाद में देखिए नोटबंदी भी आई। नोटबंदी के बाद में जो एम्प्लॉयज़ थे बैंक्स के वो नोटबंदी में लगे रहे, तो उनको टाइम नहीं मिल पाया कि वो एनपीएस की प्रॉब्लम यानी अपनी लोन रिकवरी रिकवरी में अपना ध्यान केंद्रित करें। और इकोनॉमिक सर्वे ने भी पॉइंट आउट किया इस बात को कि हमारा जो एनपीएस हैं वो रशिया और जो बाकी कंट्रीज़ हैं यानी इमर्जिंग जो कंट्रीज़ हैं उनके मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा है। और आरबीआई ने एसेट क्वालिटी रिव्यू स्टार्ट किया। एसेट क्वालिटी रिव्यू में ये देखते हैं कि कौन सा जो एनपीएस है यानी कौन सा एसेट वापस आ सकता है, सस्टेनेबल है, कौन सा नहीं आ सकता। और टारगेट रखा है मार्च 2017 का कि सारी जो बैंक की बैलेंस शीट है वो साफ़ कर दी जाए। और सरकार इसके अलावा बैंक बोर्ड ब्यूरो भी आपको पता है जो प्रोफेशनल अपॉइंटमेंट्स के लिए लेकर आई है। तो ये दो तीन कदम से लेकिन बात बनने नहीं वाली। क्यों? जब तक देखिए सरकार एक तरह से क्रिएटिव सॉल्यूशंस नहीं लेके आती, यानी एक तरह से फंडामेंटल रिफॉर्म्स की सरकार को ज़रूरत है कि वो सारे बोर्ड जो हैं बैंक्स के उनको प्रोफेशनलाइज कर दे। और इसके अलावा सरकार को क्या चाहिए कि ऑपरेशनल ऑटोनॉमी प्रोवाइड करे बैंक्स को, ताकि किसी तरह का जो है इंटरफेरेंस पॉलिटिक्स की तरफ से यानी पॉलिटिकल लीडर्स की तरफ से इसमें ना हो, इस तरह की ज़रूरत सरकार को है।
और अनटिल अनलेस सरकार अच्छे से तेज़ी से मूव नहीं करती तो ये बैंक्स की जो प्रॉब्लम है वो ज़्यादा गंभीर हो जाएगी, ऐसा वे फॉरवर्ड में लिखा है। तो आइए अब डिस्कस करते हैं सात February के आर्टिकल्स। सात February के आर्टिकल्स में जो सबसे पहला आर्टिकल इंपॉर्टेंट है वो इंडिया और यूएस के रिलेशन से रिलेटेड है। इंडिया और यूएस के रिलेशंस आपको पता है, कभी काफ़ी आर्टिकल्स इस बारे में डिस्कस किए गए और एच वन बी का इशू था वो काफ़ी सुर्खियों में रहा, जिस प्रकार से ट्रंप इस मामले में जो रूल्स हैं वो सख्त करते जा रहे हैं और काफ़ी प्रॉब्लम्स हो सकती है हमारी IT companies को। और ये भी सवाल उठते हैं कि अमेरिका, कुछ अमेरिका के जो पॉलिटिकल थिंकर्स हैं वो कहते हैं कि अमेरिका बहुत उदार रहा है भारत के प्रति और जबकि इतना उदार रहने की आवश्यकता है नहीं, और अमेरिका ने भारत को दिया ज़्यादा है और भारत ने इसके बदले में कुछ दिया नहीं है अमेरिका को, इस तरह की बात उठती है। लेकिन इस तरह की बात को नकारते हुए एशले टेलिस एशले टेलिस काफ़ी एक तरह से आप कह सकते हैं कि इनका काफ़ी योगदान रहा था इंडिया और यूएस को नज़दीक लाने में, और इवन जो न्यूक्लियर डील हुई थी इंडिया और यूएस के बीच में उनके, उसमें भी इनका काफ़ी अहम योगदान रहा था। इन्होंने कहा कि देखिए नहीं, ऐसा कुछ नहीं है और इंडिया की अपनी मजबूरियां हैं और इंडिया काफ़ी कुछ, इंडिया से काफ़ी कुछ फ़ायदा होता है यूएस को, और यह कहना कि, कि इंडिया ने बदले, बदले में कुछ दिया नहीं और यूएस ज़्यादा उदार है, इस तरह की बात ठीक नहीं है। और अब देखिए ट्रंप किस प्रकार की पॉलिसी अपना सकते हैं, तो इस पर ट्रंप को ना जाते हुए इसको यूएस की पॉलिसी से देखिए। एक तो ट्रांजैक्शनल, एक आइडियोलॉजिकल। ये ट्रांजैक्शनल क्या है? ट्रांजैक्शनल होता है गिव एंड टेक, क्या आप दे सकते हैं हमें और क्या हम आपको दे सकते हैं और क्या हम आपसे ले सकते हैं, सीधी यानी एक हाथ दे एक हाथ ले। ये ट्रांजैक्शनल की जो नीति होती है उस तरह की नीति से नहीं प्रेरित होती जैसे आमतौर पे अमेरिका आपको पता है ह्यूमन राइट्स की बात करता है, डेमोक्रेसी की बात करता है, वैल्यूज़ की बात करता है, कॉस्मोपॉलिटनिज्म की बात करता है, लेकिन नहीं, ट्रंप नहीं। ट्रंप अपने आप में ट्रांजैक्शनल लेन देन की बात करते हैं, एक हाथ दे एक हाथ दे, गिव एंड टेक। और दूसरी जो ट्रंप को हम या फिर यूएस की अब आने वाले दिनों में पॉलिसीज को मेजर कर सकते हैं आइडियोलॉजिकल चैलेंज पर। आइडियोलॉजी की हम बात करें तो देखिए, अमेरि-, ट्रंप जो जिन्होंने अपने इलेक्शन लड़ा था अभी, इन्होंने रेडिकल इस्लाम के खिलाफ काफ़ी कुछ बोला, यानी टेररिज्म के खिलाफ में काफ़ी कुछ बोला। तो उसके बाद देखिए जो इंडिया है, इंडिया और यूएस में टेररिज्म के मुद्दे पर सहयोग हो सकता है और इस मामले में जो है ट्रंप सहयोग कर सकते हैं इंडिया से। लेकिन अब दूसरी बात करें तो देखिए एक फ्रिक्शन भी हो सकता है। इंडिया में काफ़ी जो कंपैशन इंटरनेशनल जैसे एनजीओज़ हैं जो कन्वर्जन में लगे होते हैं, क्रिश्चियन एनजीओज़, तो इंडिया ने इनके खिलाफ में एक्शन लिया है। तो एक ये पॉइंट जो है वो फ्रिक्शन साबित हो सकता है you, US के बीच में और इंडिया के बीच में। और अगर दूसरी बात करें तो देखिए एक हाथ दे एक हाथ ले, यानी गिव एंड टेक, उसके मुद्दे पर तो देखिए अब ट्रंप भी इसी बात पर चुन के आए कि वो अमेरिका अमेरिका में जॉब्स प्रोवाइड करेंगे, और जो मोदी हैं वो भी इस मुद्दे पर चुन के आए कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट लेके आएंगे। तो कहीं ना कहीं दोनों में टकराव संभव है और दोनों में दोनों अपने अपने देश के इकोनॉमिक एजेंडा को आगे बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं फिर इनमें एक इस बात पर फ्रिक्शन हो सकता है। अब IT companies की बात कीजिए तो देखिए, अब हमारा बिजनेस मॉडल ऐसे है कि हमारी IT companies के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको जाना पड़ता है यूएस के अंदर में और एक तरह से वहाँ पे जाके वो प्रोजेक्ट सेट सेट करने पड़ते हैं। यहाँ तक तो ठीक था क्योंकि हमारे जो कंपनीज थी उन्होंने वहाँ पे जाकर ही जो थे अमेरिकन्स को हायर करना स्टार्ट कर दिया था। लेकिन अभी वहाँ के लोगों में एक और बात निकल कर आ रही है, यहाँ के यानी वहाँ के जो कुछ बिजनेस ग्रुप्स हैं वो कहते हैं कि देखिए ऐसी बिजनेस मॉडल लगाइए, ट्रंप से वो गुजारिश कर रहे हैं कि जिससे जो अमेरिका की लोकल कंपनीज हैं वो बिजनेस दे ही ना, यानी वो जो प्रोजेक्ट्स हैं वो हमारे देश जैसी कंपनीज को दे ही ना। मतलब बंदे तो छोड़िए, अभी तो बंदे पे रोक लगी है, बाद में इस बात पर भी रोक लग सकती है कि वहाँ के जो प्रोजेक्ट्स हमारी कंपनीज को मिलते हैं वो प्रोजेक्ट्स मिलने भी बंद हो जाएंगे। तो ये कहीं ना कहीं हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है। तो यूएस की तरफ से डिमांड क्या हो सकती है? यूएस की तरफ से डिमांड ये भी हो सकती है कि जॉइंट पेट्रोलिंग की जाए चाइना के चाइना के खिलाफ में इस पूरे साउथ चाइना सी में या फिर इंडियन ओशन रीजन में, और चाइना की जो सबमरीन्स हैं उनको डिटेक्ट करने की कोशिश की जाए। तो इंडिया देखिए, इंडिया की अपनी अलग से मजबूरियां हैं, इंडिया ऐसा नहीं कर सकता एक लेवल के बाद में, क्योंकि इंडिया चाइना के साथ में बॉर्डर शेयर करता है, तो किसी भी बात को लेके चाइना से एक तरह से लड़ाई नहीं कर सकता इंडिया। और दूसरा ये मांग आ सकती है यूएस से, इंडिया कहेगा कि यूएस को कि आप पाकिस्तान की धरती पर जो आतंकवाद पनपता है आप उसके खिलाफ में एक्शन लीजिए, और ट्रंप हमें कह सकते हैं कि हमें अफगानिस्तान में कुछ करना चाहिए और अफगानिस्तान के अंदर में हमें अपनी सेना भेजनी चाहिए। अगर 2003 का हम वाक्य याद करें तो वाजपेयी साहब उस टाइम पर अपनी सेना भेजने भेजने वाले थे अफगानिस्तान के अंदर में, लेकिन डोमेस्टिक प्रेशर, घरेलू दबाव के कारण में वो अपनी फोर्सेस नहीं भेज पाए थे अफगानिस्तान के अंदर में। लेकिन डेफिनेटली हम अफगानिस्तान में तो अपनी सेना नहीं भेजने को तैयार होंगे एकदम से। और अगर बात करें तो एनएसजी की, तो अभी ये क्लियर नहीं है कि क्या जो न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप जो ओबामा कमिटेड थे हमें न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप में अपनी सीट दिलवाने के लिए, तो क्या ट्रंप भी सीट दिलवाएंगे? और उसके बाद में मेक इन इंडिया की अप्रोच, वही बात, दोनों का जो एजेंडा है वो क्लैश करता है। मोदी बोलते हैं कि मेक इन इंडिया और ट्रंप बोलते हैं बाय अमेरिकन हायर अमेरिकन, तो इन इस मुद्दे पर टकराव संभव है। तो हमें ये सी राधा मोहन का अच्छा कंक्लूजन था इसमें कि देखिए कब तक हमारी जो कंपनीज हैं दूसरे देशों के बिजनेस पर डिपेंड करेंगी, हमारे देश में भी अच्छी खासी बिजनेस कंजप्शन हो सकती है, और इसलिए हमें हमारी कंपनीज को बिजनेस मॉडल ऐसा अपनाना चाहिए कि हम दूसरों पर डिपेंड रहें ही ना। तो इसी तरह का ये कंक्लूजन था, इसे हम यूज कर सकते हैं अपने आंसर्स में। ये अगला जो आर्टिकल था डब्ल्यूटीओ से रिलेटेड ये आर्टिकल था। डब्ल्यूटीओ से रिलेटेड आर्टिकल में देखिए <coughs> डब्ल्यूटीओ के जो चीफ थे वो हमारे देश की यात्रा पर आने वाले हैं, आ भी गए अब तो, क्योंकि हफ्ता अब ख़त्म हो गया ना, उस जब आर्टिकल ये था, था तब उस दिन आने वाले थे। तो देखिए इन्होंने कहा कि डब्ल्यूटीओ में काफ़ी सारे मुद्दों पर मतभेद रहता है डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज़ के बीच में। डेवलप्ड वाले हमको कहते हैं कि आप हमारे जैसे कंट्री को कहते हैं कि आप फार्मर्स को सब्सिडी देना बंद कीजिए, क्योंकि हम सब्सिडी देते हैं अपने फार्मर्स को, हमारा फूड सिक्योरिटी एक्ट भी है। और वो हमारे देश, हमारे जैसे देशों को कहते हैं कि ट्रेड फैसिलिटेशन एग्रीमेंट अपनाइए जो कि जिससे कि स्मूथ इंपोर्ट और एक्सपोर्ट हो सकता है। अब ये दो, दो नए मुद्दे लेके आ रहे हैं, उन, उन पर तो मतभेद था ही फूड सिक्योरिटी पर, जिसमें एक तरह से पीस क्लोज आया हुआ है और हम मांग कर रहे हैं कि पीस क्लोज हमें नहीं चाहिए। पीस क्लोज का मतलब है कि कुछ सालों के लिए जब तक ये पीस क्लोज है तब तक जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं इंडिया को कुछ नहीं कहेंगे, चाहे कितनी भी वो सब्सिडी दें फार्मर्स को। लेकिन हम कहते हैं कि परमानेंट पीस क्लोज लाइए कि कभी ये मुद्दा आगे भी तंग ना करें हमें, उस तरह की बात हम करते हैं। और अब नए दो मुद्दे लेके आए हैं ये, एक है इन्वेस्टमेंट का, इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड है ई कॉमर्स का, और एक ये है इन्वेस्टमेंट का। दो मुद्दे ये लेकर आए हैं नए अभी। और डेवलप्ड कंट्रीज चाहते हैं कि इन मुद्दों पर भी चर्चा हो, इनमें भी डेवलपिंग कंट्रीज जो है सहयोग करें। और आईसीसी यानी इंटरनेशनल चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स और बिजनेस ट्वेंटी यानी जी ट्वेंटी का जो बिजनेस ग्रुप है, इन्होंने भी इस मुद्दे को सपोर्ट किया। क्या कहते हैं ये डब्ल्यूटीओ वाले? डब्ल्यू डब्ल्यूटीओ वाले कहते हैं कि देखिए हमारी कंट्रीज़ में काफ़ी micro and small and medium enterprises हैं। इनको देखिए ये कहते हैं कि अगर ई कॉमर्स में इंडिया सहयोग करता है कि तो, तो ये एम एस एम ई के जो प्रोडक्ट हैं वो विश्व के मंच पर छा जाएंगे और एक तरह से काफ़ी जो है अच्छे दाम इनको मिलेंगे, मिडिल मैन ख़त्म हो जाएंगे और प्रॉपर इनको जो आर्ट है उनकी कीमत मिलेगी। तो इस तरह की ये बात कहते हैं। और इन्वेस्टमेंट की भी बात कहते हैं कि इन्वेस्टमेंट के लिए हमारे जैसे कंट्रीज जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनको खोलनी चाहिए अपनी मार्केट। तो फिर एक और जो बात कहते हैं कि देखिए, देखिए एक इशू ये है कि इंटरनेट नहीं है हमारे देश में अभी भी इतना, तो एक लेवल के बाद में फ़ायदा हो नहीं सकेगा एम एस एम ईज़ को ज़्यादा, डेवलप्ड कंट्रीज़ को ही ज़्यादा इसका फ़ायदा होगा। अगर बात इन्वेस्टमेंट की करें तो देखिए इन्वेस्टमेंट में अभी जो इनकी कंपनीज आती हैं एफ डी आई लेके हमारे देश के अंदर में, पिछले दिनों एक आर्टिकल पर आर्टिकल पर बवाल था। वो आर्टिकल ये था कि देखिए ये कहते हैं कि जो कंपनीज हमारे देश में इन्वेस्ट करती हैं, अगर कल का कल को उनके सरकार के साथ कोई विवाद हो जाता है किसी बात को लेके, तो जो आर्बिट्रेशन यानी उसका समाधान जो होना चाहिए वो हमारी जुडिशरी, हमारी कोर्ट्स ना करके वो इंटरनेशनल कुछ आर्बिट्रेशन मैकेनिज्म से हो। तो ये सब चीज़ें देखिए हमें मंजूर नहीं है, काफ़ी महंगा हमें पड़ता है। अगर कोई बाहर की कंपनी आके हमारे देश में अगर बिजनेस करती है तो अगर कोई विवाद खड़ा होता है तो उसका समाधान हमारी कोर्ट्स ही करेंगी। तो इस तरह की हमारी डिमांड है, क्योंकि बाहर इंटरनेशनल जो आपका आर्बिट्रेशन है वो हमें काफ़ी महंगा पड़ता है और उससे एक तरह से सॉवरेंटी के भी खिलाफ है। तो ये इश्यूज हमारी तरफ से उठाए गए थे पहले। ये थे 7 February के आर्टिकल्स।
आठ February के आर्टिकल्स हमारे पास में नहीं है, क्योंकि आठ February के आर्टिकल्स आपको याद होगा कि जो फाइल थी वो करप्ट हो गई थी और आर्टिकल्स को एक तरह से नहीं रिट्रीव कर पाया था, तो हम किसी और तरीके से उसे डिस्कस करेंगे। प्लान कुछ ऐसा करें तो हम ज़्यादा अच्छा रहेगा कि एक हफ्ते के आर्टिकल्स डिस्कस करने के बाद कुछ ऐसा हमारा मैकेनिज्म हो कि बाद में पूरे महीने के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स एक घंटे के अंदर हम डिस्कस कर सकें जल्दी जल्दी। अगर ऐसा हो तो काफ़ी अच्छा हो सकता है। अगला देखिए 9 February के जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल में सबसे पहले जो आर्टिकल था वो था अफगानिस्तान से रिलेटेड। अफगानिस्तान की सिक्योरिटी पर टिप्पणी करता ये आर्टिकल है पूरा। एक बॉम्ब ब्लास्ट हुआ अफगानिस्तान में, वहाँ की एक इंपॉर्टेंट सिक्योर जगह सुप्रीम कोर्ट के नज़दीक। तो ये शो करता है कि तालिबान अभी कितना मजबूत है अफगानिस्तान के अंदर में। तो एक यूएन की रिपोर्ट के हिसाब से 2016 का जो साल था वो अफगानिस्तान के लिए ब्लडिस्ट था, यानी सबसे ज़्यादा मौतें यहाँ पर हुई। और एक सिविल वार है वो और भी गहराता जा रहा है, रेजिडेंशियल एरिया तक ये पहुँच गया है। अभी एक आंकड़े के अनुसार 20 परसेंट एरिया ऐसा है अफगानिस्तान में जहाँ डायरेक्ट फाइट चल रही है अभी अफगानिस्तान के बीच में और तालिबान, अफगानिस्तान की जो सरकार है और तालिबान के बीच में। तो देखिए बात यह है कि पहले जब जो गनी थे वो चुनकर आए तो उन्होंने काफ़ी कोशिश करी कि तालिबान से समझौता कर लिया जाए, एग्रीमेंट कर लिया जाए किसी चीज़ का, और पाकिस्तान से भी काफ़ी एक तरह से दोस्ती का हाथ बढ़ाया ताकि पाकिस्तान, आपको पता है कि आतंकवाद को बढ़ावा देता है तो तालिबान के ऊपर में पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस है। लेकिन इन सब बातों पर जोर नहीं चल पाया और बाद में यह निर्णय लिया गया कि अफगानिस्तान की गवर्नमेंट जो है सीधा सीधा लड़ेगी तालिबान से, लेकिन उस मौके को भी खो दिया गया क्योंकि यूएस के ड्रोन अटैक से जो तालिबान के मुख्य जो मुल्ला उमर थे उनकी मौत हुई, लेकिन उसके बाद में भी उस मौके को जाने दिया अफगानिस्तान गवर्नमेंट ने और एक तरह से अपनी पकड़ नहीं बना पाए। और अब एक दूसरा जो वहाँ पे थ्रेट है वो आईएसआईएस के रूप में देखने को मिल रही है। उन्होंने भी अपने आप को खलीफेट बनाया कि वो भी कहते हैं कि हम अफगानिस्तान की धरती पर आ चुके हैं। लेकिन दिक्कत यह है कि देखिए जो अफगानिस्तान की सरकार है वो फैक्शनलिज्म से जूझ रही सरकार है और एक ग्रुप्स है काफ़ी ज़्यादा सरकार में, यूनिटी नहीं देखने को मिल पा रही है। यही एक मुख्य कारण है जो कि यूनाइट होकर नहीं लड़ पा रहे हैं अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट है। और इसीलिए <clears throat> अब दिक्कत ये, और एक और जो बात यह है कि देखिए अब इनको बाकी जो गवर्नमेंट्स हैं यानी जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं जिन्होंने ये वार स्टार्ट किया उनसे भी संपर्क कर कहना चाहिए कि देखिए आप हमें ऐसे छोड़ कर नहीं जा सकते और इस प्रॉब्लम जो आपने स्टार्ट करी है इसको जड़ से ख़त्म करके जाइए और ज़्यादा हमें सहायता प्रोवाइड कीजिए ताकि हम मजबूती से लड़ सके तालिबान के ख़िलाफ़ में। तो इस तरह का ये वे फॉरवर्ड में कहते हैं। <clears throat> अगला जो आर्टिकल इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये तमिलनाडु में अपॉइंटमेंट्स हुई थी, आपको याद होगा तमिलनाडु पब्लिक सर्विस कमीशन की अपॉइंटमेंट्स हुई थी जिसे शुरू में मद्रास सरकार ने निरस्त कर दिया था, बाद में तमिलनाडु ने भी उसे बाद में सुप्रीम कोर्ट ने भी उसे निरस्त कर दिया था और कहा था कि देखिए जो ये पब्लिक सर्विस कमीशंस हैं ये जो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से इंडिपेंडेंट अथॉरिटीज़ होनी चाहिए और आप इस प्रकार से अपॉइंटमेंट्स नहीं कर सकते बिना किसी प्रोसेस के, बिना प्रोसीजर के, तो आपको जो मेंबर्स की नियुक्ति करनी है वो सही ढंग से करनी चाहिए। तो आप अपने इन जो अपॉइंटमेंट्स को पॉलिटिकल टूल की तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो इस आर्टिकल में और भी दो तरह के एग्जाम्पल्स डिस्कस किए गए हैं। एक एग्जाम्पल की हम बात करें तो ये है <clears throat> स्टेट कंज्यूमर फोरम प्रेसिडेंट का। इसके पद पर नियुक्ति कर दी गई एक पूर्व जज की, जो कि जो इस्टेब्लिशमेंट यानी तमिलनाडु गवर्नमेंट के काफ़ी करीब थे, और इस नियुक्ति को रद्द कर दिया वहाँ के मद्रास हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस एस के कौल को, और उन्होंने कहा कि देखिए जो नियुक्ति होनी चाहिए प्रॉपर प्रोसीजर के हिसाब से होनी चाहिए। और तीसरी जो केस स्टडी है वो है कल्याणी मथी वनन की। ये भी एक तरह से फ्रॉड नियुक्ति थी और पहले शुरू में सरकार ने, तमिलनाडु की सरकार ने इनको वाइस चांसलर के पद पर नियुक्त किया, जिसे सरकार, जिसे कोर्ट ने सहन कर लिया और कहा कि चलो कोई बात नहीं। बाद में दोबारा से तमिलनाडु की सरकार ने इनकी नियुक्ति कर दी। एक जो कमीशन है Tamil Nadu commission for protection of child rights, तो वहाँ की मद्रास हाई कोर्ट ने इसे निरस्त कर दिया और इनवैलिडेट कर दिया, रद्द कर दिया और कहा कि ये जो है प्रोसीजर के खिलाफ में है। तो बात ये आती है कि देखिए वैसे तो हमारे देश में जो भी नियुक्तियाँ हैं वो आर्टिकल नंबर 16 एप्लीकेबल होता है कि एम्प्लॉयमेंट में कोई भी सरकार भेदभाव नहीं कर सकती किसी से, लेकिन यूएस में है वो स्पॉइल सिस्टम है। जब भी कोई पार्टी सत्ता में आती है तो उसी पार्टी के लोग जो हैं वो हाई लेवल पोस्ट को ग्रहण करते हैं। हमारे यहाँ पर ये सिस्टम नहीं है। लेकिन अब इस आर्टिकल में कहा जा रहा है कि हमारे यहाँ जो सिस्टम है वो अनऑफिशियली यही है। अनऑफिशियली का मतलब संविधान में नहीं है, लेकिन फिर भी सरकार सिर्फ अपने चहेतों की नियुक्तियाँ करती है, तो कहीं ना कहीं बाद में करप्शन होता है। तो आप खुद ही एज्यूम करके देखिए, अगर पब्लिक सर्विस कमीशन में इस तरह के बंदे आएँगे तो कैसे आप मतलब महसूस कर सकते हैं कि आगे जो सिलेक्ट करेंगे वो लोग उनमें भी करप्शन चलेगा। तो ये पूरा इशू है। उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट ने एक बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का केस था, उसमें भी कहा था कि आप ऐसे नियुक्ति नहीं कर सकते और प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो होना चाहिए। अगर बात करें तो स्टेट पब्लिक प्रोसिक्यूटर की, तो स्टेट पब्लिक प्रोसिक्यूटर में भी आप कह सकते हैं कि जो सरकारें हैं वो कहती हैं कि हमें जो वकील है हमें चुनने का अधिकार है, जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर है, क्योंकि देखिए एक आम बंदे को भी अपना वकील चुनने का अधिकार होता है तो सरकार को भी अधिकार होना चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट कहता है कि नहीं, बात अधिकार की नहीं है, बात यह है कि जस्टिस की है बात, कि अगर आप अच्छे से पब्लिक प्रोसिक्यूटर की नियुक्ति नहीं करते हो तो जस्टिस है वो नहीं मिल पाएगा बहुत सारे लोगों को। तो वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड यह कि देखिए अगर इन नियुक्तियों में करप्शन चलता है तो ये साफ साफ आर्टिकल नंबर 14 और आर्टिकल नंबर 16 का उल्लंघन हो जाएगा, जिसमें संविधान ने सबको इक्वालिटी प्रोवाइड करी है और किसी भी पर्सन को ज़्यादा फेवर नहीं कर सकती सरकार दूसरे पर्सन के अपेक्षा में। और मैकार्थियन मैकार्थियन सिस्टम हमने डिस्कस किया था, आपको याद होगा, एक सीनेटर थे यूएस के अंदर में जो आरोप बहुत लगाते थे। तो जो ये जो स्पॉइल स्पॉइल शेयरिंग सिस्टम है, ये हमारे देश में ठीक नहीं बैठता और हमें ग्राउंड रियलिटीज़ के हिसाब से बाद में जिसे अमेरिका ने भी मान लिया था और सभी सरकारों को इस तरफ ध्यान देते हुए पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स ऐसी होनी चाहिए जिससे वो सरकार को आगे ले सके और हमारा देश आगे बढ़ सके। अगला जो आर्टिकल है, देखिए इसका कंटेक्स्ट ये है, मिडिल ईस्ट में काफ़ी इंस्टेबिलिटी रहती है, जैसे इराक और बाकी जो जगह है येमेन, काफ़ी बार यहाँ पर ऑपरेशन चला के हमें भारतीयों को वहाँ से बाहर निकालना पड़ता है। और ये बात एक शेयर करते हैं कि उन्नीस सौ छियासी में एक घटना हुई येमेन में और उस समय ब्रिटेन, फ्रांस और सोवियत यूनियन वालों ने तो अपने लोगों को वहाँ से निकाल लिया, लेकिन हम नहीं निकाल पाए थे, काफ़ी टाइम हमें लग गया था। उसके तीस साल बाद येमेन में दोबारा से इस तरह की घटना हुई और हमने पाँच हज़ार भारतीयों को वहाँ से बाहर निकाला और एक हज़ार जो थे वो दूसरे देशों के लोग थे, उनको भी हमने बाहर निकाला। अब हमारे पास में एयरक्राफ्ट है, इंडियन नेवी के द्वारा वेसल्स हैं, एयरफोर्स के ग्लोबल मास्टर हैं, काफ़ी सारी चीज़ें अब हमारे पास में है। तो अब हम सक्षम है काफ़ी ज़्यादा। फिर ये कहते हैं कि लेकिन इंडिया जो फॉलो करता है एक हीरोइक, यानी जो लोग इस काम में लगते हैं उनके हीरोइक एफर्ट्स पे डिपेंड रहता है इंडिया। प्रॉपर प्रोसीजर्स और नॉर्म्स को फॉलो नहीं किया जाता। तो कुछ इस आर्टिकल में सजेशंस देते हैं, नो सजेशंस थे, आपको याद होगा हमने ये डिस्कस किए थे, तो इन नो सजेशंस को डिस्कस हम कर लेते हैं। देखिए पहला सजेशन ये था कि हमें जो भी जो भी ऑपरेशन चलाए जाते हैं उनको रिटर्न में लिखा जाए और जो भी बेस्ट प्रैक्टिसेस रहती हैं यानी एक्सपीरियंस को शेयर करके जो आने वाले ऑपरेशन हैं उनमें उन बेस्ट प्रैक्टिसेस को शेयर किया जाए और यूनिवर्सिटी में भी इस तरह के एक्सपीरियंस पर अध्ययन किया जाए। और दूसरी बात यह कि देखिए एक ब्लूप्रिंट तैयार होना चाहिए, जब भी कोई इस तरह का ऑपरेशन चलाया जाता है तो एक ब्लूप्रिंट तैयार होना चाहिए कि किस प्रकार से पूरे चीज़ पर एक्शन लिया जाएगा। ऐसा ना हो कि बार बार जब भी आप नया ऑपरेशन होता है तब भी आप कुछ नया नया डिसाइड करके चलो और काफ़ी एफर्ट्स ज़्यादा लग जाएं इसमें। जो कैडर है उसको ट्रेनिंग की आवश्यकता है, जैसे आईएफएस वगैरह जो हमारे डिप्लोमेट्स होते हैं उनको पुलिस ट्रेनिंग दे सकती है और या फिर और भी उनको अन्य तरह की जो ट्रेनिंग दी जानी चाहिए वो ट्रेनिंग दी जानी चाहिए। हम हमारे साथी देश यानी नेबर्स जो हैं नेपाल, भूटान और ये सारे देशों के साथ हम कोऑर्डिनेशन कर सकते हैं इस पूरे मामले में। सिविल मिलिट्री कोऑर्डिनेशन भी की भी काफ़ी आवश्यकता है कि देखिए सारा जो काम को जो मुकाम तक पहुंचाती है तो वो तो मिलिट्री पहुंचाती है, तो सिविल जो हमारे डिप्लोमेट्स हैं और जो मिलिट्री वाले ऑफिसर्स हैं उन दोनों के बीच में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए ताकि जल्दी से इनको सिंक्रोनाइज करके इस तरह के ऑपरेशंस चलाए जा सकें। और मिनिमाइज रिडंडेंसीज, मिनिमाइज रिडंडेंसीज में यह है कि देखिए कई सारी एजेंसीज इस काम में लगती है, मान लीजिए रा भी लगती है और इस काम में हमारी एम्बेसी भी लगती है या फिर होम डिपार्टमेंट भी लगता है, तो आपस में सिंक्रोनाइज होना चाहिए। ऐसा ना हो कि एक एक डिपार्टमेंट ये भी सेम कर रहा है काम कर रहा है, मिलिट्री भी सेम काम कर रही है, तो रिडंडेंसी रिपीटिशन नहीं होना चाहिए एफर्ट्स में।
Permanent civil reserve air fleet, ये है कि देखिए परमानेंट एयरक्राफ्ट तैयार रहना चाहिए इस पूरे ऑपरेशन के लिए, ताकि टाइम मिलने पर उसको यूज किया जा सके। और जब भी ऑपरेशन होता है तो एक तरह से आप कह सकते हो कि एफर्ट्स वो है सस्ता पड़े और इन्फ्लेशन एंड ज़्यादा खर्चा ना हो। और देखिए डायस्पोरा है हमारा काफ़ी सेकर्ड स्कैटर्ड रहता है, तो डायस्पोरा भी आप कह सकते हो कि प्रॉपर ढंग से उनकी जो प्रोफाइल मैचिंग होनी चाहिए, टेक्नोलॉजी की सहायता से सारा डेटा हमारे पास में होना चाहिए। और आखिरी जो पॉइंट है वो पब्लिक ओपिनियन से रिलेटेड है। देखिए काफ़ी बार पब्लिक ओपिनियन भी सरकार के खिलाफ में जाती है, तो उस मुश्किल की घड़ियों में पब्लिक ओपिनियन को मैनेज करने के लिए सरकार को तैयार रहना चाहिए। कई बार हमारे भारतीय और पीपल ऑफ इंडियन ओरिजिन, इन दोनों के बीच में भी कन्फ्यूजन हो जाता है कि कुछ लोग कहते हैं कि देखिए जो जिन लोगों को आप इस मुश्किल से, उस मुश्किल से, इंस्टेबिलिटी की मुश्किल से निकाल कर बाहर ला रहे हो, वो तो पीपल ऑफ इंडियन ओरिजिन है, वो तो अपने देश को छोड़कर खुद ही गए थे, तो आप, आपको क्या लेना देना उनसे। इस तरह की कई बार ओपिनियन होती है, तो इन सबको मैनेज करना हमें आना चाहिए। अगला एक, एक इम्पोर्टेंट कंसेप्ट था ट्रिप, ट्रिपल बॉटम लाइन का। देखिए सी एस आर का कंसेप्ट है कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला, और उसके बाद में एक और जो कंसेप्ट बनता है वो है ट्रिपल बॉटम लाइन का। ट्रिपल बॉटम लाइन में देखिए तीन चीज़ों पर हम सबसे ज़्यादा ध्यान देते हैं, पीपल पे, प्लानट पे और प्रॉफिट पे। जब भी किसी चीज़ को मेज़र करना होता है तो इन चीज़ पे हम सोचते हैं कि क्या फ़र्क पड़ेगा इस पूरी चीज़ पर, तो हम ये देखते हैं कि पीपल, प्लानट और प्रॉफिट। <clears throat> उसके बाद में देखिए जो भी रिपोर्ट आती है या फिर जो भी बिजनेस इस्टेब्लिश किया जाता है तो हम इन तीनों स्टेक होल्डर्स को देखते हैं कि उन पे क्या असर पड़ेगा और उनको फ़ायदा होगा या नुकसान होगा। उस पद्धति पर ये पूरा मॉडल चलता है। सी एस आर की इम्प्रूवमेंट इसे कहा जाता है और इसमें सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी और एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी और बिजनेस तीनों चीज़ों पर ध्यान दिया जाता है और सिर्फ इकोनॉमिक सक्सेस पे नहीं, क्योंकि देखिए बिजनेस जो होता है वो ग्रेटेस्ट वैल्यू क्रिएट करता है वर्ल्ड के अंदर में। एग्जाम्पल के तौर पर देखिए टाटा ग्रुप जो है, टाटा ग्रुप सिर्फ बिजनेस पर ध्यान नहीं देता है। टाटा ग्रुप अपने आप में एक फैमिली की तरह है और काफ़ी बढ़िया प्रेज की जाती है इसकी। टू थर्ड जो इसके शेयर्स हैं टाटा ग्रुप के वो तो टाटा सन्स में है और टाटा सन्स जो है वो चैरिटी में है और काफ़ी हॉस्पिटल्स भी ज़्यादा चलते हैं इनके। जो कैंसर हॉस्पिटल है वो भी टाटा वाले चलाते हैं और आधे पेशेंट का फ्री में इलाज यहाँ पे किया जाता है। तो इस तरह से ये कहते हैं कि देखिए जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो प्रॉफिट के बाद, ऐसा नहीं हो कि वो प्रॉफिट के बाद ही होनी चाहिए, वो पहले भी हो सकती है। जो ये हमारी जो <clears throat> आप कह सकते हैं जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यानी कॉर्पोरेट की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो प्रॉफिट के बाद ना शुरू होकर वो प्रॉफिट के साथ साथ भी चल सकती है। आगे 10 फरवरी के आर्टिकल्स में देखते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट हैं। देखिए सबसे पहले 10 फरवरी में जो आर्टिकल था मॉनेटरी पॉलिसी से रिलेटेड ये आर्टिकल था। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने मॉनेटरी पॉलिसी पर डिसीजन लिया था और पहले थे वो एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी यानी कि accommodative stance monetary policy authority ने अपनाया हुआ था, और जबकि इसे अब इस बार कोई भी रेट चेंज ना करते हुए मॉनेटरी पॉलिसी अथॉरिटी ने न्यूट्रल स्टैंड अपना लिया।
और मॉनेटरी पॉलिसी ने कहा कि देखिए टाइम लगेगा कि नोटबंदी के बाद में कि इकोनॉमी पे किस प्रकार का फ़र्क अभी पड़ने वाला है। यह काबिल गौर है क्योंकि हमारे प्रधानमंत्री ने भी कहा कि हमारी जो इकोनॉमी है वो ठीक ठाक काम कर रही थी, इसीलिए अभी जो था ये नोटबंदी का निर्णय लिया गया। अदरवाइज़ इसे नहीं लिया जाता क्योंकि अच्छे टाइम में ही इस तरह के निर्णय लिए जा, लिए जाते हैं। आरबीआई ने देखिए सावधानी बरतने को कहा और आरबीआई ने कहा कि कि इकोनॉमी देखिए शॉर्ट टर्म डिसरप्शंस तो होंगे ही और लॉन्ग टर्म का जो इफेक्ट होगा वो भी अनप्रडिक्टेबल और जिसे एंटिसिपेट नहीं किया जा सकता। अगर ग्रोस वैल्यू एडेड की बात की जाए तो उसमें यानी जीडीपी की तरह ये टर्म होती है, इसमें हम टैक्स ऐड करते हैं, सब्सिडी माइनस कर देते हैं। अगर इसकी बात की जाए तो आरबीआई ने इसका जो अपना प्रोजेक्शन है घटा दिया है। नवंबर में पिछले साल आरबीआई का जो प्रोजेक्शन था ग्रोस वैल्यू एडेड का वो था <coughs> सॉरी वो था 7.6 परसेंट से बाद में गवर्नमेंट आरबीआई ने कम करके सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट अब कर दिया है। और उसके बाद में अगर बात करें तो देखिए इन्फ्लेशन की अगर बात करें तो इंटरनेशनल अनसर्टेनिटी काफ़ी ज़्यादा है और इन्फ्लेशन भी है। ये दोनों कारण रहे कि आरबीआई ने अपना जो है ग्रोस वैल्यू एडिड का प्रोजेक्शन कम कर दिया है। इसके अलावा अगर बाकी चैलेंजेस की बात करें तो देखिए ग्लोबल इन्फ्लेशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा है और जो डॉलर है वो भी काफ़ी स्ट्रेंथन हो रहा है। इससे भी हमारी जो इकोनॉमी है उसकी स्टेबिलिटी को कहीं ना कहीं नुकसान पहुँचेगा। और दूसरी बात करें तो देखिए कोर कोर रिटेल इन्फ्लेशन है वो भी कम होने का नाम नहीं ले रही है। कोर इन्फ्लेशन क्या होती है? अगर देखिए हेडलाइन इन्फ्लेशन यानी जनरल इन्फ्लेशन में हम हम अगर ऑयल आइटम्स यानी एनर्जी आइटम्स और खाने के जो आइटम्स है वो माइनस कर दें तो वो होती है कोर रिटेल इन्फ्लेशन। तो उसमें भी देखिए <clears throat> अगर हम बात करें तो ये भी कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं चिंता का विषय है। उसके अलावा अगर और चैलेंजेस की बात करें तो इंटरनेशनल जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस हैं वो दोबारा से बढ़ने स्टार्ट हो गए हैं। पहले ये कम हो रहे थे तो सरकार के लिए कहीं ना कहीं फ़ायदा था, लेकिन दोबारा से ये बढ़ने स्टार्ट हो गए हैं और बेस मेटल के जो प्राइसेस हैं वो भी बढ़ रहे हैं। तो एक अनुमान के हिसाब से 2017 के सेकेंड हाफ में जो इन्फ्लेशन रह सकती है 4.5 परसेंट से बढ़कर 5 परसेंट तक रह सकती है। वे फॉरवर्ड यही है कि देखिए नोटबंदी के दौरान में सब्जियों के दाम थे वो कम हो गए थे, तब तो हम यूँ कह रहे थे कि किसानों के लिए दिक्कत है, लेकिन अब अगर सब्जियों के दाम बढ़ेंगे तो यानी महँगाई और भी बढ़ेगी। तो इसलिए ये जो पॉलिसी थी वो प्रूडेंस और फ्लेक्सिबिलिटी से भरी हुई थी। चलिए नागालैंड का इशू डिस्कस करते हैं। नागालैंड का इशू में देखिए कुछ भी नया नहीं है, हमने काफ़ी बार इसको डिस्कस किया कि 33 परसेंट आरक्षण मिलना चाहिए महिलाओं को, दो हमारा संविधान का आर्टिकल कहता है, लेकिन ट्राइब्स इस बात का विरोध करते हैं। वो कहते हैं कि ये स्पेशल इशू है नागालैंड का और इसमें जो पार्लियामेंट के जो कानून है वो नहीं एप्लीकेबल हो सकते नागालैंड पे, ऐसा वो कहते हैं। तो उसी पे ये आर्टिकल है कि पहले नागालैंड की सरकार ने इसे इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करी और इलेक्शन भी हुए कुछ टाउन्स में, लेकिन बाद में सरकार ने उन इलेक्शंस को रद्द कर दिया और अब नागालैंड की जो सरकार है वो कहने लगी है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि हमसे ये इम्प्लीमेंट नहीं हो पाएगा, तो आप हमारे लिए एग्जाम्पशंस दे दीजिए इस आर्टिकल में, आर्टिकल नंबर 243 में। तो वहाँ के देखिए जो नागालैंड नागा होहो हैं, वहाँ की ट्राइब्स का गठबंधन है, वो अब वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है नागालैंड जेलियांग, उनके इस्तीफे की मांग करने लगा है। तो अब सेंट्रल गवर्नमेंट जो देखती है वो पूरे इशू को, वो भी एक तरह से नागा पीस अकॉर्ड के नज़रिए से देखती है, लेकिन इस मुद्दे को सेंट्रल गवर्नमेंट को आगे जाके देखना चाहिए और वुमेन के रिप्रेजेंटेशन से सेंट्रल गवर्नमेंट को इस पूरे मुद्दे से देखना चाहिए, और ताकि समाज का एक तबका जो कि 50% तबका है उनको उनके अधिकार मिल सकें। अब देखिए ये जो आर्टिकल था एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल था, इसके इंपॉर्टेंट अंश हम डिस्कस करते हैं। आपको याद होगा हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था जिसमें एक एक्सीडेंट हो गया था 18 साल के बच्चे का स्टेट ट्रांसपोर्ट की बस के साथ में, और कुछ लोग वहाँ पे मूवी बना रहे थे मोबाइल कैमरे से, तो उस पर चिंता जाहिर कर रहा था ये आर्टिकल और कह रहा था कि किस प्रकार से लोग सहायता क्यों नहीं करते। तो एक तो क्राउड का इफेक्ट होता है कि क्राउड देख के प्रेशर डाइल्यूट हो जाता है, दूसरा पुलिस को इमेज चेंज करने की आवश्यकता है। जिस प्रकार से पहले ऐसा होता था कि देखिए इस तरह के अगर कोई हेल्प करता था तो पुलिस काफ़ी जवाब पूछते थे, पुलिस वाले काफ़ी तंग करते थे। वही इमेज जो है पुलिस की आज भी लोगों के मन में कायम है। तो इस बात को पब्लिश करना चाहिए, अच्छे जो एग्जाम्पल्स हैं गवर्नमेंट को अवेयरनेस फैलानी चाहिए इनके बारे में और कह, कहना चाहिए कि कोई भी आपको हर्ट नहीं करेगा और एक्शन लिया जाना चाहिए जो दोषी पुलिस ऑफिसर्स हैं उनके खिलाफ में। और एक और जो ये बात कर रहे थे एजुकेशन सिस्टम की बात कर रहे थे कि जब भी देखिए <clears throat> education में तो हमें इस तरह की बातें नहीं सिखाई जाती, एजुकेशन में तो आमतौर पे अच्छी ही बातें सिखाई जाती हैं, लेकिन बात यह है कि कि जो एजुकेशन में जो हम बातें सीखते हैं और प्रैक्टिकली उन दोनों चीज़ों में काफ़ी डिफरेंस है। तो कैसे हम जो एजुकेशन में हमें सिखाया गया है वो हम ग्राउंड पे लाएं, उस पर यह बात है। फिर ये एक टीचर का एग्जांपल देते हैं कि जो लोग इसे इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं तो उसे तो समाज सही दृष्टि से नहीं देखता। ये एग्जाम्पल देते हैं कि जो टीचर इस बात का विरोध करते हैं कि मोबाइल फ़ोन आप नहीं इस्तेमाल कीजिए क्लास में, उनको तो देखिए जो कहा जाता है कि वो आइडियल टीचर नहीं है। आइडियल टीचर तो वही है जो क्लास में बच्चों को हो रहे मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल पे अपनी जो है आंखें मूंद लेता है या फिर उसको इग्नोर कर देता है। तो कहीं ना कहीं जो कमी है वो हम हमारे अंदर ही है। अब जो देखिए सुप्रीम कोर्ट की थोड़ी गाइडलाइंस है, इन्हें डिस्कस कर लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस दी हुई हैं कि जो सिविल या क्रिमिनल लाइबिलिटी के के एग्जाम्पशन है उनको जो लोग सहायता प्रोवाइड करते हैं, कोई भी डॉक्टर उनसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा, पुलिस उनसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगी। इवन जो उनसे जो पूछताछ करनी है वो एक ही बारी में कंप्लीट हो जानी चाहिए और बार बार उनको नहीं बुलाना चाहिए। अगर कोई ऑफिसर्स ऐसा करता है तो उनके खिलाफ में एक्शन लिया जाना चाहिए। और इवन जो सीबीएसई को भी सिलेबस के अंदर में एक फर्स्ट एड जैसी चीज़ों को ऐड करना चाहिए, बच्चों को ट्रेनिंग होनी चाहिए कि शुरू से ही कि अगर कोई एक्सीडेंट में कोई विक्टिम हो तो उसकी किस प्रकार से सहायता की जाए। अगला जो इशू था वो टीपीपी से रिलेटेड था।
टीपीपी के अंदर में तीन इश्यूज ये बात कर रहे थे इस आर्टिकल में। एक था पेटेंटिंग से रिलेटेड, दूसरा डाटा एक्सक्लूसिविटी और तीसरा जो इशू था, तीसरा कौन सा था, तीसरा आगे आएगा तो देख लेंगे। देखिए, एक जो सबसे पहला इशू था वो पेटेंटिंग का था। पेटेंटिंग का इशू ये था कि कुछ जो डेवलप्ड कंट्रीज़ की कंपनीज़ हैं वो रिसर्च करके अपनी दवाई बना लेती हैं, मेडिसिन बना लेती हैं इलाज करने के लिए। इसके बाद में उनको 20 साल के लिए उनको एक, एक तरह से अधिकार मिल जाता है कि 20 साल तक आप इस दवाई को बेच सकते हैं और कोई अन्य कंपनी इस दवाई को इस प्रोसेस के तहत में जिससे आपने बनाया है वो नहीं बेच सकती, ताकि ये कंपनीज इतना मेहनत करके जो दवाई बनाती हैं वो अपना खर्चा पूरा कर सकें। लेकिन आरोप ये लगता है कि अब देखिए जेनरिक जो कंपनीज़ हैं, जेनरिक कंपनीज सस्ती दवाई बेचती हैं जो कि गरीबों के काफ़ी काम आती हैं। जो अमीर कंपनीज होती हैं 20 साल के बाद में भी काफ़ी लंबे समय तक ये पेटेंट अपने पास में रखना चाहती हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा वो कमा सकें। अब इसके लिए वो दो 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 तरीके अपनाती हैं। देखिए, एक तो वो अपनाती हैं कि 20 साल के बाद में भी थोड़ा बहुत दवाई में थोड़ा बहुत चेंज करके, थोड़ा बहुत एक एक आधा केमिकल इधर से उधर कर दिया और इसके बाद में ताकि फिर से पेटेंट के लिए अप्लाई कर दिया और कहा कि हमने तो देखिए नई दवाई बनाई है, जबकि वो नई दवाई होती नहीं है, बस वो दवाई सेम ही होती है, बस एक दो केमिकल ऊपर नीचे कर दिए, बस पेटेंट दूसरे अन्य यानी दोबारा से 20 साल का पेटेंट लेने के लिए। एक और जो तरीका वो ये अपनाती हैं वो डाटा एक्सक्लूसिविटी का तरीका ये अपनाती हैं। डाटा एक्सक्लूसिविटी क्या होता है? देखिए, कोई भी दवाई बनाने का ठेका तब मिलता है जब आ, पूरा क्लिनिकल ट्रायल्स का सबूत दिया जाए अथॉरिटीज़ को कि ये देखिए हमने पूरे प्रॉपर क्लिनिकल ट्रायल्स किए और उसके बाद में हमें आप अभी दवाई बनाने का अधिकार दे दीजिए क्योंकि हमारे दवाई से अच्छा असर हो रहा है और बुरा असर नहीं पड़ रहा। अब देखिए जो जेनरिक्स कंपनीज है ना, जेनरिक कंपनीज को काफ़ी महँगा पड़ता है। ये अपना वही डेटा को इस्तेमाल करते हैं जो डेटा यो जो अमीर कंपनीज ने अपने लिए लाइसेंस लेने के लिए लिया था। तो जेनरिक कंपनीज कहती हैं देखिए हम तो दवाइयाँ सस्ती बेच रहे हैं तो हमारे पास में इतना पैसा नहीं है, हम तो सेम डेटा को इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन डाटा एक्सक्लूसिविटी का ऑप्शन ये है कि कि पाँच से आठ साल तक ये जेनरिक कंपनीज को दवाई यानी जो डेटा है वो शेयर नहीं करेगा जेनरिक कंपनीज के साथ में, यानी अमरी जो अमीर अमरीकी कंपनीज है, अमीर कंपनीज हैं, वो अपना डेटा भी शेयर नहीं करेंगे क्लिनिकल ट्रायल्स का। अब वो तो बना नहीं सकती, नए क्लिनिकल ट्रायल्स करेंगे तो वो ज़्यादा महँगा पड़ेगा उनको। इसलिए क्या होता है वो बीस साल के बाद में भी पाँच से आठ साल तक यानी पच्चीस से अट्ठाईस साल तक इफेक्टिवली इनके पास में अधिकार रहता है अमीर कंपनीज के साथ में, और जेनरिक ड्रग्स इस पर नहीं बन सकते, जिससे गरीब लोगों को काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। बहुत थक जाते हैं, एक घंटे का लेक्चर में तो सही में जान निकल जाती है। चलिए, तो इसमें इशू ये था कि कहते हैं कि टीपीपी था ना, वो टीपीपी तो चला गया चला गया है।
टीपीपी था वो अब चला गया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इसके अंदर में जो पेटेंटिंग के इशू थे वो चले जाएंगे। अब ये जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं जैसे कि यूएस, जापान, साउथ कोरिया, ये सब अब किसी दूसरे एग्रीमेंट में ये सारे इश्यूज लेकर आ जाएंगे और ट्रम्प भी अपने आप में पूरी कोशिश करेंगे कि इन इश्यूज़ पर डेवलपिंग कंट्रीज से ज़्यादा से ज़्यादा वसूला जा सके। तो ये पूरा आर्टिकल था। अब हम डिस्कस करेंगे 11 February के आर्टिकल्स। पानी पी लेता हूँ मैं एक बारी, गला ही सूख गया। <clears throat> देखिए 11 February के जो आर्टिकल्स थे उसमें तो ये तो हमने कल ही डिस्कस किए थे। कल जो आर्टिकल था सबसे पहले था इजराइल से रिलेटेड। इजराइल सेटलमेंट्स बढ़ाता जा रहा है अपने यहाँ पे, और इसका हमने बैकग्राउंड भी डिस्कस किया था, दोबारा से बैकग्राउंड इसका हम डिस्कस कर लेते हैं। 135 एडी में देखिए रोमन एम्परर ने जूस को वहाँ से इस डिस्प्यूटेड टेरिटरी से निकाल दिया और वो विदेशों में जाके यानी यूरोप में जाके बस गए। फिर 600 एडी में इस्लाम आया और वहाँ पे इस धरती पर, जबकि जूस इस धरती को छोड़ चुके थे, तो पैलेस्टीन वाले लोग यहाँ पे आके बस, बस गए और बाद में इस धरती का नाम पड़ा पैलेस्टीन। और फिर जूस मूवमेंट ने जोड़ पकड़ा। जूस ने कहा कि हमें एक अलग से देश चाहिए जूस के लिए, जो कि होगा इजराइल, जिसका नाम होगा। और उन्होंने रिकॉग्नाइज़ किया इसी लैंड को जिस पे ये एंशिएंट टाइम्स में रहते थे। तो बाद में देखिए ब्रिटेन के पास में ये पूरा लैंड था उस टाइम पे, और इसराइल था, मैंडेट था, ये इसराइल नहीं कह सकते उस टाइम पे, तो इसराइल नहीं था, पैलेस्टीन था, और ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी मैंडेट था ब्रिटेन का। और ब्रिटेन ने कहा कि हम अलग से देश बना देंगे इसराइल के लिए। तो बाद में इनके साथ में, इसराइल के साथ में सहानुभूति भी हुई काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि एक, एक प्रकार से उस टाइम पे हिटलर ने काफ़ी अत्याचार, कॉन्सेंट्रेशन कैंप में होलोकास्ट, काफ़ी लोग मारे गए थे जूस, तो सहानुभूति थी। तो आखिरकार बन गया इसराइल। इसराइल और इस पूरे रीजन को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया और इसराइल बन गया। फिर वार हुआ, आसपास के जो मुस्लिम देश थे उन्होंने वार छेड़ दिया इसराइल के खिलाफ में, और इसराइल ने वो युद्ध जीत लिया। जो पैलेस्टीन थे वो भाग गए या फिर वो उस इस टेरिटरी को छोड़ के शरणार्थी ली उन्होंने, यानी जो रेफ्यूजीज कैंप थे उसमें वो चले गए। उसके बाद में भी काफ़ी कुछ हुआ। देखिए 1967 में दोबारा से एक वार हुआ, और 1967 के वार जो था छः दिनों का ये वार था, और ये भी इसराइल ने जीत लिया और काफ़ी ज़्यादा लैंड हड़प लिया, मतलब हड़प लिया या फिर आप कह सकते हैं कि ले लिया। और गाज़ा स्ट्रिप था, गाज़ा स्ट्रिप ये था वहाँ पे, गाज़ा स्ट्रिप के बराबर में जो एरिया था इजिप्ट का सिनाई पेनिनसुला, वो भी ले लिया, और गोलान हाइट्स था सीरिया का, वो भी ले लिया, वो भी इसराइल के अंडर में आ गया। तो 1978 में कैंप डेविड एकॉर्ड साइन हुआ। इसमें यह था कि इजिप्ट ने मान लिया इसराइल को और एक देश के रूप में रिकॉग्नाइज कर लिया। बाद में इजिप्ट ने कहा कि हम अब कोई युद्ध नहीं छेड़ेंगे इसराइल के खिलाफ में। और बाद में फिर आखिरकार 1994 में एक और समझौता हुआ जॉर्डन और इसराइल के बीच में, जिसने इसराइल ने मान लिया कि हम टू दो नेशंस की थ्योरी को मानते हैं, और ओस्लो एकॉर्ड भी उसको कहते हैं। बाद में एसेसिनेशन हो गया था इनका, जो इसराइल के राष्ट्रपति थे, प्राइम मिनिस्टर, जिन्होंने उस एकॉर्ड को साइन किया था।
ये देखिए, अगर एरिया के दृष्टिकोण से देखें तो क्या जो फ़िलिस्तीन की टेरिटरी है वो घटती ही जा रही है। <clears throat> पहले इतना था इजराइल, अब इतना हो गया। सफ़ेद एरिया है वो इजराइल का है और जो हरा एरिया है वो फ़िलिस्तीन का है। अब जो आर्टिकल की तरफ में आते हैं कि देखिए <clears throat> चार हज़ार अब जो है वहाँ पे घर बनाया जा रहा है जो इजराइल है। और उसके बाद में देखिए कि इंटरनेशनल जो ओपिनियन है वो काफ़ी खिलाफ में है इजराइल के, और ईस्ट जो जेरूसलम को कैप्चर करने के बाद में, यानी इसको लेने के बाद में इजराइल ने काफ़ी सारे जो है इस टेरिटरी को अपने अंदर, यानी जो होम्स को सेटल किया है। लेकिन बात ये जताई जा रही है कि जो वहाँ की जुडिशरी है वो भी इस बात का विरोध कर सकती है, और जो वहाँ के जो अटॉर्नी जनरल है उन्होंने भी कहा कि देखिए जो आप कर रहे हो वो इंटरनेशनल ओपिनियन के खिलाफ में है, क्योंकि पिछले दिनों ही एक यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी जनरल में एक रेजोल्यूशन पास किया गया था इसराइल के खिलाफ में, जिसे यूएस ने एब्सटेन किया था, और उसके खिलाफ में पेरिस में भी काफ़ी डिप्लोमेट्स जुड़े थे कि इस पूरे जो डिस्प्यूट है उसको एक तरह से सुलझाया जा सके दो नेशन के कंसेप्ट पे। हालाँकि देखिए इसराइल भी कहता है कि हम दो नेशंस के कंसेप्ट को सपोर्ट करते हैं, लेकिन अगर देखिए जिस प्रकार से वो घर बनाता जा रहा है तो पैलेस्टीन के लिए तो कुछ लैंड बचेगा ही नहीं। अब बात आती है कि जब से देखिए जेरूसलम को लिया था, ईस्ट जेरूसलम को इजराइल ने, तब से 140 सेटलमेंट्स वहाँ पे बन चुकी हैं और पैलेस्टीन जो अथॉरिटीज़ हैं, पैलेस्टीन जो टेरिटरीज़ हैं वो काफ़ी कम हो गई हैं। छः लाख ज्यूज़ के घर वहाँ पे बन चुके हैं और जो नेतन्याहू जो वहाँ के प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर हैं उनके जो एलाइज हैं वो तो काफ़ी खुश होते हैं और एक तरह से तारीफ़ करते हैं अपनी इस पूरे मुद्दे पर। <clears throat> टेलीमन अभी ट्रंप के चुने जाने के बाद में वो तो देखिए तेल अवीव से जो अपनी एम्बेसी है वो शिफ्ट भी कर सकते हैं जेरूसलम के अंदर में, और उन्होंने इजराइल का प्रेज भी किया इस पूरे मुद्दे पर जो वाल बनाई है इजराइल ने फ़िलिस्तीन के ख़िलाफ़ में और आतंकवाद को रोकने के लिए। देखिए इन सब बातों से था जो है ज़्यादा ही एक तरह से इंस्टेबिलिटी आएगी और ज़्यादा, मतलब कम नहीं होगी और सोल्यूशन नहीं है। अगला जो आर्टिकल था वो आर्टिकल था देखिए जलीकाटू के नाम पे कि जलीकाटू के मुद्दे पर दोबारा से ये अब केस सुप्रीम कोर्ट के पास में है। तो जो आर्टिकल जिन्होंने लिखा शुरू में तो वो रुक्मणी अरुंदले इनका नाम की तारीफ़ करते हैं और कहते हैं कि देखिए इन्होंने काफ़ी एफर्ट्स लगाए, ये डांसर थी और राज्यसभा में चुनी गई थी, इन्होंने काफ़ी एफर्ट्स लगाए इस पूरे बिल को पास करने के लिए। और बाद में नेहरू ने भी कहा कि ठीक है, अच्छी बात है, सभ्यता के लिए इसे पास कर दिया जाना चाहिए। तो दो मुद्दे बनते हैं कि क्या एनिमल्स को उसी तरह के राइट्स मिलने चाहिए जिस प्रकार के राइट्स ह्यूमन बींग्स को हैं, लेकिन देखिए अगर एनिमल्स को मिलेंगे राइट्स तो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होनी चाहिए। तो जैसे ह्यूमन बींग्स को काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो इनको भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, लेकिन उसको कैसे हम एडमिनिस्टर करें इस पूरी चीज़ को। और एक और जो बात है, ये कहते हैं कि हॉर्स का एग्जाम्पल देते हुए समझाते हैं कि एनिमल्स को भी दर्द होता है, पेन होता है, तो इनको भी हमें इस तरह से अत्याचार, क्रूरता नहीं बरतनी चाहिए एनिमल्स के ख़िलाफ़ में। फिर ये बात करते हैं कि देखिए कि लीगल एंटिटीज़ तो है नहीं, क्या इनको कुछ ह्यूमन ह्यूमन राइट्स इनके होने चाहिए? फिर ये बात करते हैं कि देखिए अगर जलीकट्टू को दोबारा से बैन लगवाना है तो, तो जिन्होंने पिटीशन फाइल करी है जलीकट्टू के खिलाफ में, तो कोई ना कोई फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन दिखाना पड़ेगा। अगर फंडामेंटल राइट्स की बात करें कि एनिमल्स को भी फंडामेंटल राइट्स हैं तो काफ़ी पेंडोरा बॉक्स खुल जाएगा, क्योंकि देखिए बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिसमें जैसे आप मीट वगैरह मान लीजिए, नॉन वेज जो खाना है उसमें भी एनिमल्स को एक तरह से मारा जाता है, कुछ धर्मों में भी एनिमल्स की बलि दी जाती है, तो एक तरह से पूरा एक जो मामला है पूरा कॉम्प्लिकेट हो जाएगा ये। अगर हम देखिए <clears throat> स्टेट वर्सेस सेंटर का भी इशू है कि जिस प्रकार से प्रेसिडेंट एसेंट लेने की आवश्यकता होती है कि अगर सेम मुद्दे पर स्टेट गवर्नमेंट कानून बनाती है और जो कि पार्लियामेंट के खिलाफ में हो, तो वे फॉरवर्ड यही होता है कि देखिए हमें इंटरनेशनल प्रैक्टिस से सीखना होगा कि किस प्रकार से जो अब जर्मनी में एक संशोधन किया गया वहाँ के संविधान में और कहा गया कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की मजबूरी बनती है कि वो संविधान के दायरे में रह के कुछ ऐसा कानून लेके आए जिसमें जो है यानी एनिमल्स हैं उनका ध्यान रखा जा सके और उनके खिलाफ में अत्याचार ना हो। इस तरह की बात अभी सामने आई थी वहाँ पे जर्मनी में। तो वे फॉरवर्ड ये है कि हमें भी देखिए इसी तरह का कुछ कानून बनाने की आवश्यकता है। और एक जो मार्था वे फॉरवर्ड में आप यूज कर सकते हो, मार्था यूएस, इन्होंने कहा था कि the pursuit of global justice, यानी जो लोग पहले जिनको जस्टिस नहीं मिल पाया था इस पूरी मूवमेंट में, अब उनको जस्टिस मिलना चाहिए। इसमें वो लोग शामिल थे, गरीब लोग, एथनिक जो माइनॉरिटीज़, रिलीजियस माइनॉरिटीज़, रेशियल, ये सब चीज़ें। <clears throat> तो ये कहते हैं कि देखिए कोई कारण है नहीं कि एनिमल्स भी इनको, एनिमल्स को भी इस global pursuit of global justice से वंचित किया जाए और इनको भी एक परस्यूट ऑफ ग्लोबल जस्टिस के अनुसार में इनके खिलाफ में भी जो हो रही क्रूरता है उसके खिलाफ में सरकार को कोई कानून बनाना चाहिए। अगला जो आर्टिकल है वो आर्टिकल है फूड रेवोल्यूशन से रिलेटेड। जो आर्टिकल है वो हमारा प्रोसेसिंग इंडस्ट्री से रिलेटेड है, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री से रिलेटेड। हमारे देखिए जो ट्रेडिशनल स्नैक्स हैं, स्नैक्स होते हैं दो टाइम के मील्स के बीच में खाए जाते हैं, जिस प्रकार से लंच या फिर डिनर मान लीजिए, इन दोनों के बीच में खाए जाते हैं। और इस माम इस पूरे देखिए फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ में हमने काफ़ी तरक्की करी है। वेस्टर्न कंट्रीज़ में भी हमारे फूड प्रोडक्ट्स को काफ़ी चाव के साथ में खाया जाता है, चाहे आप चिप्स मान लीजिए या फिर आप पॉपकॉर्न मान लीजिए, दिल्ली हो, संघाई हो या फिर ढाका हो, कोई भी मूवी अधूरी है पॉपकॉर्न्स के बिना में और काफ़ी पॉपकॉर्न्स को खाया जाता है। अगर देखिए हम सोफिस्टिकेटेड मार्केटिंग की तरफ ध्यान दें, हाइजीनिक जो है सैनिटेशन की तरफ इसमें ध्यान दें और, और पैकेजिंग की तरफ में हम ध्यान दें, तो हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं और भी दुन दुगनी रात चुगनी तरक्की कर सकते हैं। <clears throat> हमारे देखिए इंडिया की फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री की हम बात करें तो जो है काफ़ी रीजनल और कल्चरल डाइवर्सिटी इसके अंदर में है। हर तरह के जो है स्नैक्स मिलते हैं, क्रंची, सॉफ्ट, स्पाइसी, मसालेदार, चटपटे, सब तरह के।
और कुछ देखिए हमारा जो क्लाइमेट है वो भी काफ़ी डाइवर्स है, तो अलग अलग तरह की जो फसलें उगाई जाती हैं तो काफ़ी वेराइटीज़ भी हैं इसमें। और डबल इनकम अगर इसमें ध्यान दें तो ये देखिए और भी काफ़ी प्रोडक्ट्स हैं, ना सिर्फ ये खीर, पराठा, बर्फ़ी वगैरह, पेड़े। और देखिए अगर हम ध्यान दें इन बड़ी कंपनीज़ पे, आईटीसी और अमूल की जो कंपनीज़ हैं, तो ये देखिए ये काफ़ी ऊपर, यानी इस जैसा काम करें तो ये काफ़ी हमारे ऊपर प्रोडक्ट्स को ला सकती है, लेकिन अभी भी हमने पोटेंशियल अपना रियलाइज़ नहीं किया है इस इंडस्ट्री के अंदर में। जो स्टार्टअप्स हैं, स्टार्टअप्स टेक्निकल फील्ड में तो काफ़ी आए हैं, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ में इतने स्टार्टअप नहीं आ पाए हैं और अपने आप को इस्टेब्लिश नहीं कर पाए हैं। काफ़ी फ़ायदा होता है देखिए इस तरह के फूड से। इस तरह के जो फूड हैं <clears throat> हमारी सॉफ्ट पावर को काफ़ी बढ़ाते हैं और इससे हमारे जो फार्मर्स हैं, इंडियन फार्मर्स, वो भी इनरीच हो जाते हैं। तो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री काफ़ी समृद्ध होती है इस पूरे, और जॉब्स मिलती हैं फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज अगर समृद्ध होंगी तो। तो वे फॉरवर्ड में तो यही है कि देखिए हमारा रीजन है काफ़ी डाइवर्स है और उस, उसके बाद में देखिए हमें कंसिडरेबल वैल्यू ऐड कर सकते हैं जो भी फसलें होती हैं उसके बाद में, और टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हुए और ट्रेडिशनल मेथडों को प्रोसेसिंग को अपनाते हुए हम सारे वो चीज़ें कर सकते हैं जिससे जॉब्स बढ़ेंगी, फ़ायदा होगा किसानों को भी और हमारी जीडीपी है वो भी आगे जाएगी। लेकिन एक, एक अच्छे फूड रेगुलेटर की भी आवश्यकता है जो हमारे देश में काम करते हैं अभी F S S A I, तो इनको भी देखना चाहिए ताकि ब्रांड वैल्यू ख़राब ना हो। और भी जो सजेशंस देते हैं वो ये देते हैं कि पावर सप्लाई है वो कंसिस्टेंट आनी चाहिए, जो गांव के अंदर में जो इंडस्ट्रीज़ हैं, कोल्ड स्टोरेज को भी अच्छा करने की आवश्यकता है, फूड प्रोसेसिंग प्लांट्स लगाए जाने की आवश्यकता है रूरल एरियाज़ में, ताकि जो फसलें हैं उनको वैल्यू ऐड की जा सके अच्छे से, ट्रांसपोर्टिंग भी अच्छे से होनी चाहिए ताकि जल्दी से एक्सपोर्ट किया जा सके जो भी ये वैल्यू प्रोडक्ट्स हैं उनको। तो ये पूरे आर्टिकल्स थे। बस भाई हिम्मत ख़त्म हो गई और बोलने की आर्टिकल्स भी ख़त्म हो गए। तो इस डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.